Hello friend, welcome to Gyaan plus. UP triple S C से एक खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। जैसा कि आप सभी को पता चल गया होगा, सचिव जी का कार्यभार अतिरिक्त समय के लिए बढ़ाया गया है। वो लगभग लगभग 30 से 35 दिनों के लिए समय बढ़ाया गया है। तो यही समय बढ़ाने के चलते एक फ़ायदा हुआ है उन अभ्यर्थियों के लिए जिनकी जो परीक्षाएँ हो चुकी थी, डीवी भी हो चुकी थी और उनका जो अंतिम रिजल्ट है अटका पड़ा हुआ था। तो ऐसे अभ्यर्थियों के लिए एक खुशखबरी ये निकल के सामने आ रही है कि आपका रिजल्ट आपके हाथ में जल्दी देखने को मिल जाएगा। अन्यथा अगर सचिव जी के कार्यभार में बदलाव हुआ होता, नए सचिव आए होते तो और भी देरी आप सबको देखने को मिल सकती थी। तो जो संभावना था वो नहीं हुआ और सचिव जी का कार्यभार अतिरिक्त बढ़ा दिया गया। इसके चलते जेई वालों को एक बड़ा तोहफा मिला है। साथ में एएसओ भर्ती वाले भी अब तैयार रहे। कार्यभार बढ़ने से जेई का रिजल्ट जो है वो भी स्टार्ट हो चुका है, इसके रिजल्ट पे भी काम स्टार्ट हो गया है। इस वीडियो में बताएंगे पूरी अपडेट किस प्रकार से है और क्या अभी भी एएसओ भर्ती की मीटिंग चल रही है, तो क्या डिस्कशन होने वाला है, क्या निष्कर्ष निकलने वाला है, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, आज एएसओ भर्ती के लिए मीटिंग चल रही है आयोग में। अभी भी मीटिंग चल रही है, जब तक हम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मीटिंग चल रही है। और जेई वालों का जो एक अपडेट निकल के आई है जेई वालों के लिए, तो फरवरी में आप सभी का रिजल्ट सुनिश्चित करना लगभग लगभग तय हो चुका है। अब जेई वाले अभ्यर्थी फरवरी में ही अपना रिजल्ट प्राप्त कर पाएंगे। वहीं कार्यभार बढ़ने पर जेई का जो फ़ायदा हुआ है, इससे आपको काम में तेज़ी दिखाई प्रतीत होगा, क्योंकि अगर कार्यभार न बढ़ता तो हो सकता है आपको चुनाव के बाद ही आपका रिजल्ट देखने को मिलता। तो ऐसे में अब चुनाव के पहले कंफर्म हो चुका है, आपका रिजल्ट आ जाएगा। फरवरी में आप लोग अपना रिजल्ट देख पाएंगे। इसके अलावा अगर एएसओ भर्ती की बात करें तो एएसओ भर्ती पे जो ओबीसी और सॉरी ईडब्ल्यूएस और एससी की जो सीटें हैं, अगर उस पर को पूरा का पूरा सीट भर गया और खाली नहीं रहा सीट, तो आपको इसी महीने के अंत तक रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अन्यथा आपका रिजल्ट भी फरवरी में देखने को मिल सकता है। फ़िलहाल जहाँ तक उम्मीद है, अगर कोई सेकंड लिस्ट नहीं आती है तो आपका रिजल्ट इसी महीने देखने को मिल जाएगा। तो एस वाले अभ्यर्थी इस महीने तक लास्ट तक वेट करना पड़ेगा। सेकेंड लिस्ट नहीं आई तो इसी महीने, अन्यथा आपकी जो रिजल्ट है फरवरी में कंफर्म बताई जा रही है। एएसओ और जेई के अलावा अगर हम आपको बताएं तो अन्य भर्तियों के वीडियो का जो एग्ज़ाम है उसका रिजल्ट भी आपको फरवरी में ही देखने को मिलने वाला है। पेट 2023 का रिजल्ट इसी महीने के सो इसी महीने के लास्ट तक आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर जो अकाउंटेंट की परीक्षा की बात करें तो अकाउंटेंट की परीक्षा अब एग्ज़ाम सॉरी चुनाव के बाद ही आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि चुनाव से पहले अब कोई संभावना नहीं है कि आपका अकाउंटेंट का एग्ज़ाम कराया जाए। तो आप सभी अभ्यर्थियों को अब तैयारी के लिए समय मिलने वाला है, क्योंकि आपका एग्ज़ाम अब मई में जाने वाला है। और हालांकि कुछ नई अपडेट हम अगर आपको बताएं तो आचार संहिता जब से लगेगी तो ऐसे में कोई फाइनल रिजल्ट नहीं आने वाला। हाँ, हालांकि डीवी का रिजल्ट आपका आ सकता है, जिसका डीवी कराया जाना है वो रिजल्ट आ सकता है और आपकी डीवी प्रक्रिया चलती रहेगी, ये कार्य हो सकता है। लेकिन आपका फाइनल रिजल्ट जो आचार संहिता में नहीं आने वाला। तो आचार संहिता में दो ही काम हो सकता है, या तो फिर आपकी डीवी का डीवी के लिए कॉल आया, आपको शॉर्ट लिस्टिंग शॉर्ट लिस्ट किया जाए, या फिर आपका जो डीवी है वो प्रोसेस पूरा किया जाएगा, न कि अंतिम रिजल्ट। तो इसी के लिए जो जो परीक्षाएं जिनका अंतिम रिजल्ट आने वाला है उनकी ज़्यादा संभावना यह है कि जो आपको चुनाव के आचार संहिता से पहले ही आपका फाइनल रिजल्ट दे दिया जाएगा। हालांकि जो वीडियो का जो रिजल्ट है इसका भी आपको जल्द ही देखने को मिलेगा, तो जल्द ही आपको डीवी के लिए भी बुलाया जाएगा। तो ऐसा न है कि इस डीवी में देरी होगा, वीडियो का रिजल्ट आते ही आपका डीवी भी कराया जाएगा, चाहे आचार संहिता लागू हो या ना हो, डीवी की प्रक्रिया चलेगी ही, तो आप निश्चिंत रहें। फिलहाल इससे संबंधित कोई नई अपडेट आती रहती है तो हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाएंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।